नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करती हूँ अच्छे होंगे। और फिर से स्वागत है मेरी एक नई रेसिपी में। तो आज हम बनाए हैं बहुत ही टेस्टी हेल्दी दलिया, जो कि सभी को बहुत पसंद आती है। बच्चे बड़े सभी लोग बहुत मज़े से खाते हैं। तो इसको बनाने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करिए और प्यारे प्यारे से कमेंट के साथ में वीडियो को फुल वॉच करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने ले लिया है दलिया। ये देखिए, ये गेहूं की दलिया है। इसको ना दो तीन पानी से अच्छे से धुल करके और पाँच मिनट के लिए भिगो दिया था। उसके बाद में पूरा पानी इसका निकाल के रख लिया है। और ये ले लिया है कुछ हमने सब्जियां, जैसे कि आलू, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक। इससे ना ये दलिया हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो बनेगी ही, साथ साथ में हेल्दी भी बहुत बनेगी। तो इनके अलावा अगर आपको कोई और सब्जी डालना है इसमें तो आप डाल सकते हैं। तो इधर हमने चढ़ा दिया है कढ़ाई और इसमें डाल देंगे हम सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड तेल में बना सकते हैं, आप चाहें तो घी में बना सकते हैं, पर मैं सरसों के तेल में बनाऊंगी तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जैसे ही तेल हमारा गर्म हो जाएगा फ्रेंड्स, तो हम इसमें डाल देंगे सबसे पहले जीरा। तो ये देखिए, तेल हमारा बढ़िया से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे जीरा और जीरा अच्छे से चटकने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग। हींग से ना दलिया का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है हींग का, तो हींग ज़रूर से डालिए आप इसमें। और अच्छे से पक जाने के बाद में अब हम डाल देंगे इसमें प्याज। प्याज, शिमला मिर्च, इन चीज़ों को ना बहुत मतलब बारीक नहीं करना है, ना ही बहुत मोटा मोटा सा रखना है, मतलब मीडियम साइज रखना है इनकी। ये देखिए, इस तरीके से इसको फ्राई कर लेना है बढ़िया से। ये देखिए, यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप दलिया बनाएंगे ना तो सबको बहुत पसंद आएगी। घर में बच्चे बड़े सब लोग बहुत मज़े से खाएंगे। साथ में डाल दिया हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं कि मतलब आपको ज़्यादा तीखा पसंद है या कम तीखा, तो उस हिसाब से आप डाल दीजिएगा। ये देखिए, इसको अच्छे से ना चलाते हुए थोड़ा सा भून लेना है। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है फ्रेंड्स, बस खाली एक दो चार मिनट के लिए भून लेना है सभी चीज़ों को। फिर डाल देंगे हम इसमें एक साथ ही आलू, टमाटर और अपने गाजर, और इनको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद में ना दो तीन मिनट इनको अच्छे से भून लेना है। बहुत जल्दी से ये चीज़ें पक जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स। लेकिन इससे ना ये सब चीज़ें डालने से दलिया का टेस्ट हमारा बहुत अच्छा सा बढ़ जाता है और टेस्ट के साथ में ना ये हेल्दी भी हो जाती है। दलिया तो अपने आप में ही बहुत हेल्दी होती है, पर अगर आप इन सब चीज़ों को डाल करके बनाएंगे ना तो और ज़्यादा टेस्टी हेल्दी हमारी दलिया बनेगी।
तो ये देखिए बढ़िया से इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसको बढ़िया से भून लेना है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपनी दलिया जो हमने धुल करके रखी थी। अगर आपके पास समय है तो पाँच मिनट के लिए पानी में भिगो के रख दीजिएगा। अगर समय नहीं है तो आप वैसे ही इसको धुल के तुरंत भी बना सकते हैं। बहुत जल्दी पक जाती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है इसको पकने में। तो ये देखिए हमने दलिया डाल दिया है और इसको भी भून लेना है, मतलब दो तीन मिनट सब्जियों के साथ में इसको भी भून लेंगे दलिया को भी ना, उससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है दलिया का, क्योंकि साथ में हमारी दलिया भी भुन जाती है। और अगर आपके पास पहले से ही दलिया भुनी हुई रखी है, कुछ लोग होते हैं ना मतलब पहले से ही दलिया को भून के रख लेते हैं कि जब बनाना हो तो भूनने में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, तो अगर वैसे ही है तो फिर तो भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत ही डालिए और बस मिक्स कर दीजिए अच्छे से। तो ये देखिए अच्छे से इसको भून लेना है और बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सी हमारी दलिया बनके तैयार होगी फ्रेंड्स। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में, रिश्तेदारों में, जिससे भी आपको लगता है कि हाँ उसको इस चीज़ की ज़रूरत है या सीखना है, खाने में इंटरेस्ट है, तो आप उनको ये शेयर कर दीजिएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो ये मैंने सब्जी मसाला है, एवरेस्ट का है, आपके पास जो है आप वो डाल दीजिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ में डाल दिया थोड़ी सी हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और ये थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च। और साथ ही में डाल देंगे इसमें हम थोड़ा सा नमक। नमक नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और सारे मसालों को डाल करके ना अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, मतलब भून लेंगे। अभी हमने पानी नहीं डाला फ्रेंड्स, अभी वैसे ही इसको मसालों को अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स करके भून लेना है। देखिए इसको चलाते रहना है, आँच को हमें धीमा ही रखना है फ्रेंड्स। और यकीन मानिए इतनी अच्छी टेस्टी हेल्दी सी दलिया हमारी बनके तैयार हुई थी ना, सबको बहुत पसंद आई, सबने बहुत ही मज़े से खाई। मेरी बेटी तो इसको टिफ़िन में भी लेके गई थी अपने, क्योंकि मैंने सुबह सुबह बनाई थी इसको। आप कोई टाइम फिक्स नहीं है, आप सुबह दोपहर शाम जब आपका खाने का मन हो आप तब बना के खा लीजिए। और इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं आप बना करके, और या वैसे ही आपका कुछ चटपटा खाने का मन है फटाफट से, और लेकिन हेल्दी भी होना चाहिए, तो आप इस दलिया को बना के खा सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए सब्जियां इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि जो मैंने डाली है वही आप डालें, आपके पास जो सब्जी है आप वो भी डाल दीजिए। अगर कुछ भी नहीं है तो केवल आलू प्याज ही डाल दीजिए, टमाटर डाल दीजिए अगर है तो। ये देखिए शिमला मिर्च, गोभी, मटर, जो भी आपके पास में बीन्स वगैरह, तो आप डाल सकते हैं इसमें। साथ में इसमें हमने डाल दिया था पानी। अब पानी डाल करके ना इसको अच्छे से पकने देंगे। तो ये देखिए उबाल आ चुका है, कितना अच्छा सा कलर भी आया है ना साथ में।
और बस इसको एक बार और चला देंगे। बीच बीच में फ्रेंड्स चलाते ज़रूर रहिएगा, नहीं तो ये चिपक जाएगी नीचे से ना। बस इसको इस तरीके से चला देना है और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे अभी हम। तो ये देखिए बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है इसमें से फ्रेंड्स। तो आप लोग इसको ट्राई ज़रूर करना एक बार और मुझे कमेंट ज़रूर करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और ट्राई करना, फिर आप खा करके भी कमेंट करना मुझे दोबारा से कि कैसी बनी थी आपकी दलिया। आप इसको ढक देते हैं और पकने देते हैं। तो ये देखिए मैंने ढक दिया था, उसके बाद में तीन चार मिनट इसको मैंने ढक करके पकाया है। तो ये देखिए इतनी अच्छी सी बनके तैयार हुई हमारी दलिया। अगर आपके पास में हरी धनिया है तो इसमें ऊपर से आप हरी धनिया भी डाल दीजिएगा। मेरे पास हरी धनिया नहीं थी तो मैंने नहीं डाला है। अगर है आपके पास तो आप ज़रूर डालना, इसमें बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। ये देखिए कितनी अच्छी सी हमारी दलिया बनके तैयार हुई है फ्रेंड्स। ये देखिए बढ़िया से पक भी गई है। गैस को बंद कर देते हैं और इसको गरम गरम ही खाएंगे फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगती है। तो फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ में।